हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सब घर में होंगे, ज़बरदस्त तरीके से अपनी पढ़ाई को पूरी कर रहे होंगे। एक इंपॉर्टेंट अपडेट जिसके बारे में मैंने कल वीडियो बना दिया था, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन। जी हाँ, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से एक रिक्रूटमेंट आई हुई है डीएलबी में। जी हाँ, डिपार्टमेंट ऑफ लोकल बॉडी में असिस्टेंट इंजीनियर की रिक्रूटमेंट है। सीट भले ही कम है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट और पावरफुल पोस्ट होता है। इसमें आप ज्वाइन करके अपनी लाइफ को अच्छे तरीके से जी सकते हैं। इस पे वीडियो तो मैं कल बना दिया था डिटेल्ड में और उसमें 41 सीट दिया गया है। आज का जो वीडियो है ये स्पेशली है syllabus और इसके EXAM PATTERN के ऊपर। तो देखिए, इसमें इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में दे करके रखा है कि क्या इसका EXAM PATTERN होगा और क्या syllabus होगा। तो असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी थी, सिर्फ और सिर्फ सिविल इंजीनियरिंग के कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब ये जो एग्ज़ाम होगा ये ऑब्जेक्टिव नेचर का होगा। जी हाँ, वस्तुनिष्ठ प्रकार का ऑब्जेक्टिव नेचर का एग्ज़ाम होगा और 120 मार्क्स का। जी हाँ, मैक्सिमम मार्क्स 120 है। अब देख लीजिए, यहाँ पे जो एग्ज़ाम होगा वो पेपर दो सेक्शन में बटा हुआ है। अब पहला जो सेक्शन है उसमें 40 अंक पूछे जाएंगे, जी हाँ 40 मार्क्स, और दूसरा जो है वो 80 मार्क्स का, और टोटल कितना हो गया 120 मार्क्स का, और ये दो घंटे का। अब देखते हैं कि पहला जो पेपर है इसमें आपका सामान्य ज्ञान, जी हाँ सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, राजस्थान का इतिहास, कला एवं संस्कृति, परंपराएं, विरासत एवं राजस्थान का भूगोल तथा दैनिक विज्ञान, ये पहला सेक्शन हो गया, इसमें 40 मार्क्स रहेंगे। और उसके बाद दूसरा जो है वो सिविल इंजीनियरिंग, जी हाँ डिग्री वाले सिविल इंजीनियरिंग के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल हो गया, बिल्डिंग मटेरियल हो गया, उसके बाद आपका सर्वेइंग हो गया, स्ट्रक्चरल एनालिसिस हो गया, वाटर रिसोर्सेस इंजीनियरिंग हो गया, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सिविल इंजीनियरिंग के जो आपने पढ़ाई किया है अपने कॉलेज में, बाकी सब एग्जाम्स में जितनी भी सिविल इंजीनियरिंग की syllabus होती है वो पूरा का पूरा यहाँ पे डिटेल्ड में बताया जाएगा। उसके बाद ये तो इम्पोर्टेंट अपडेट हुआ R, R P S C D L B के लिए। उसके बाद rpsc में एक और रिक्रूटमेंट आने वाली है और वो बम्पर वैकेंसी होगी, तो उसके बारे में यदि आप लोगों को पता करना है तो उसके बारे में भी एक सेमिनार का आयोजन हो रहा है जयपुर में। जी हाँ, इंजीनियर्स एकेडमी वो सेमिनार कंडक्ट करवा रही है, ग्रैंड सेमिनार है 28 अगस्त को। जी हाँ, कल के दिन में 9 बजे सुबह में आप इसमें अटेंड कर सकते हैं। ये सांगी कैंपस में होने वाला। अब बात करेंगे कि इसमें आपको क्यों जाना चाहिए, क्यों अटेंड करना चाहिए। तो देखिए, 2018 में जितने भी रिक्रूटमेंट हुई थी उसमें से 80% सिलेक्शन इंजीनियर्स एकेडमी के कैंडिडेट का ही हुआ था, जिसमें कि टॉप 100 में 96 कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था। अब इतना ज़्यादा सिलेक्शन हुआ है और यहाँ पे आपको यहाँ के जो टॉपर्स हैं लास्ट ईयर के, उनसे इंटरेक्शन करने का मौका मिलेगा। आगे की जो रणनीति होगी राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन में असिस्टेंट इंजीनियर को क्रैक करने की, उसके बाद डीएलबी एग्ज़ाम को क्रैक करने की, वो आपको पूरा का पूरा डिटेल्ड में बताया जाएगा। उसमें एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, लास्ट बार के जो कट ऑफ थे वो क्या थे, उसके बाद syllabus आने वाले समय में क्या होगा, उस rpsc aen का syllabus, उसके बाद पूरी की पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगी और वो वैकेंसी कब आने वाली है उसके बारे में भी इंटरनल आरटीआई के जरिए बहुत लोग पता करते हैं, तो उसके बारे में भी आपको पूरी की पूरी जानकारी इस सेमिनार में मिलेगी। आप इस सेमिनार को अटेंड करिए। ये जयपुर में है, यदि आप जयपुर में हैं तो वहाँ के सांगी कैंपस में आप जाके इस सेमिनार को अटेंड कर सकते हैं, जो कि वहाँ का ऑफलाइन सेंटर है जयपुर का। और यदि आप नहीं भी जा सकते हैं, बाकी जो कैंडिडेट जो दूसरे स्टेट्स में हैं वो इंजीनियर्स एकेडमी जो निम्बस लर्निंग का इसका ऑफिशियल चैनल है और इंजीनियर्स एकेडमी का भी जो चैनल है वहाँ पे आप रख के इस सेमिनार को थोड़ा सा पता कर सकते हैं कि क्या हुआ इस सेमिनार में। बाकी जो जयपुर में है वो इस सेमिनार को अटेंड कर लीजिए। उसके बाद अभी जो syllabus मैंने बताया था वो वहाँ पे हिंदी में था, अब देख लीजिए वो इंग्लिश में कैसे। General knowledge, general science including history, geography, art and culture of Rajasthan. जी हाँ, इसमें एक और चीज़ ऐड था जो कि साइंस इन डेली लाइफ। जी हाँ, ये पेपर वन, पेपर, पेपर तो वन दोनों एक ही है लेकिन दो सेक्शन में बटा होगा। इसमें आप एक चीज़ ऐड कर दीजिए कि साइंस इन डेली लाइफ, वो syllabus दिया गया है। उसके बाद दूसरा जो है सिविल इंजीनियरिंग। जी हाँ, सिविल इंजीनियरिंग डिग्री लेवल की ये 80 मार्क्स के रहेंगे, टोटल आपका 120 मार्क्स होगा। अब बात करते हैं कि इसमें जो निगेटिव मार्किंग का रेशियो है, जी हाँ, वो वन इस टू थ्री है। जी हाँ, वन इस टू थ्री का निगेटिव है। अब देख लीजिए निगेटिव बहुत ही अच्छा खासा है, बहुत सारे एग्जाम में वन इस टू फोर रहता है, तो वन इस टू थ्री है, तो आपको तैयारी बहुत अच्छे तरीके से करनी होगी। उसके बाद यहाँ पे वही syllabus के बारे में भी दिया गया है, general knowledge and general science including history, geography, art and culture of Rajasthan, general knowledge. और ये वाला पहला में आप science in daily life add कर दीजिए। और इसका जो डिटेल्ड syllabus है, जो ब्लूप्रिंट जिसको बोल सकते हैं, syllabus तो यही है, ब्लूप्रिंट मतलब कि आपका जनरल नॉलेज में क्या-क्या पढ़ना है, उसके बाद सिविल इंजीनियरिंग में एक एक detailed chapter wise subject wise जो syllabus है ऑफिशियल, इसके वेबसाइट पे बहुत जल्द अपडेट कर दिया जाएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच फैलाइए और आगे जो डिटेल्ड syllabus होंगी उसके लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रह सकते हैं। rpsc की ऑफिशियल वेबसाइट से आप जुड़े रह सकते हैं, वहाँ आपको पूरा का पूरा जानकारी मिल जाएगा और यहाँ पे भी आपको जानकारी मिलेगा। आई होप वीडियो अच्छा लगा तो थैंक यू और इस वीडियो को फैला दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।